Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम आज एक नई सीरीज स्टार्ट करेंगे, स्पेशल MOCK TEST सीरीज़। ये सीरीज़ का सेट नंबर वन रहेगा जिसमें हम टॉप 25 क्वेश्चंस जीके के कवर करेंगे डिटेल में। ये जो वीडियो होगा स्पेशली आपके exam SSC CPO, Delhi Police Constable, RRB NTPC, Group D, DRDO MTS, CHSL और CGL, इन एग्जाम्स को ध्यान में रख के बनाया गया है। इस हर एक क्वेश्चंस के चार ऑप्शंस होंगे, साथ साथ आपने खुद भी अटैम्प्ट करने की कोशिश करनी है इन सभी क्वेश्चंस को। ये जो सारे के सारे क्वेश्चंस हैं प्रीवियस एग्जाम पर बेस्ड हैं और आपके एग्जाम ओरिएंटेड हैं, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो सीरीज़ को शेयर जरूर करना है। और लास्ट में आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये जरूर लिख के बताइए कि आपने 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस सही अटैम्प्ट किए हैं। सो अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, Which of these institutions fixes the repo rate and the reverse repo rate in India? यानी इंडिया में रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट किसके द्वारा फिक्स किया जाता है, कौन सा इंस्टीट्यूशन है? आपके चार ऑप्शन हैं, Ministry of Finance, State Bank of India, Reserve Bank of India या फिर कैग यानी Comptroller and Auditor General of India. ये है institution Reserve Bank of India. इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का third option, Reserve Bank of India जो है इसके द्वारा फिक्स किया जाता है रेपो रेट को भी और रिवर्स रेपो रेट को भी। इससे पहले आप ये जरूर जानिए जो रिवर्स रेपो रेट होता है और रेपो रेट होता है ये क्या होता है। जो रेपो रेट होता है, जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कोई बैंक उधार लेता है उसके लिए हम एक वर्ड यूज़ करते हैं रेपो रेट। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कोई पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो ये अदर बैंक से उधार लेता है, इसको बोलते हैं हम रिवर्स रेपो रेट। दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब other banks reverse, Reserve Bank of India से उधार लेते हैं उस समय हम एक वर्ड यूज़ करते हैं रेपो रेट। अगर अदर बैंक से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उधार ले तो हम वर्ड यूज़ करते हैं रिवर्स रेपो। जो रिवर्स रेपो रेट होता है ये हमेशा रेपो रेट से कम होता है, ये आप ध्यान में रखिए, ये क्वेश्चंस में काफ़ी बार एग्जाम में आता है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है ये कब बना था, यानी कब फाउंड हुआ था, ये फाउंड हुआ था एक अप्रैल 1935 को। एक अप्रैल 1935 को। अगर आपसे पूछा जाए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो पहले गवर्नर बने थे वो कौन बने थे, ये बने थे sir Osborne Smith. Sir Osborne Smith. इसके साथ साथ आप ये भी याद रखिए जो प्रेजेंट में जो गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के उनका नाम है शक्तिकांत दास। शक्तिकांत दास जो हैं ये हैं twenty fifth governor of Reserve Bank of India. और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। मुंबई में ही हेडक्वार्टर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, एचडीएफसी बैंक का और आईसीआईसीआई बैंक का, इन सभी का हेडक्वार्टर है मुंबई में। ये भी आप याद रखें, मुंबई लोकेटेड है महाराष्ट्र में।
सेकंड क्वेश्चन देखिए, which of the following books is not written by Salman Rushdie, यानी कौन सी बुक है दिए गए चार ऑप्शन में से जिसको सलमान रश्दी के द्वारा नहीं लिखा गया है। आपके ऑप्शन है Shame, Midnight Children, An Area of Darkness, the Satanic Verses. ये जो बुक है वो है एन एरिया ऑफ डार्कनेस। इसी राइट आंसर है इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन। जो एरिया ऑफ डार्कनेस बुक है इसको लिखा था वी एस नायपॉल ने। वी एस नायपॉल के द्वारा बुक लिखी गई थी जिसका नाम है एन एरिया ऑफ डार्कनेस। बाकी तीनों जो बुक्स हैं शेम, मिडनाइट चिल्ड्रन और सैटेनिक वर्सेस, इन सभी को लिखा है सलमान रश्दी ने। जो सलमान रश्दी हैं ये इंडियन अमेरिकन एक इंडियन ब्रिटिश एक नॉवलिस्ट हैं, यानी ये नॉवल वगैरह लिखते हैं। इंडियन ब्रिटिश ये है नॉवलिस्ट सलमान रश्दी। इन इनके द्वारा ये तीन बुक्स लिखी गई हैं। बट जो थर्ड ऑप्शन है हमारा एन एरिया ऑफ डार्कनेस, इस बुक को लिखा है वी एस नायपॉल ने। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, as of February 2020 who is the president of Sri Lanka, यानी फरवरी 2020 में जो श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम क्या था। आपके ऑप्शन है चंद्रिका कुमारा तुंगा और गोतबाया राजपक्षा, डी एम जारत्ने और थर्ड ऑप्शन है आपका मैत्रीपाला श्रीसेना। दिए गए चार ऑप्शन में से जो प्रेसिडेंट है श्रीलंका के उनका नाम है गोतबाया राजपक्षा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन गोतबाया राजपक्षा जो हैं ये है प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए जो श्रीलंका की जो कैपिटल है वो क्या है, इसकी जो कैपिटल है वो है श्री जयवर्धनपुरे कोटे, श्री जयवर्धनपुरी कोटे। और जो करेंसी है वो है श्रीलंकन रूपी, श्रीलंकन रूपी यह है करेंसी ऑफ श्रीलंका। अगर आपसे पूछा जाए जो प्राइम मिनिस्टर है श्रीलंका के उनका नाम क्या है, उनका नाम है महिंदा राजपक्षा। महिंदा राजपक्षा दोनों भाई भाई हैं, प्रेसिडेंट भी और प्राइम मिनिस्टर भी। प्राइम मिनिस्टर है महिंदा राजपक्षा और प्रेसिडेंट जो हैं वो हैं गोतबाया राजपक्षा, ये भी आप याद रखें। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, name the author who won the Sahitya Akademi Award 2019 for his book An Era of Darkness the British Empire in India, यानी इस बुक के लिए इनको एक साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था 2019 में। ये जो बुक है वो है An Area of Darkness the British Empire of India. इसको लिखा किसने है? आपके ऑप्शन है विक्रम सेठ, रोमिला थापर, शशि थरूर या फिर रामचंद्र गुहा। दिए गए चार ऑप्शन में से इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा वो है थर्ड ऑप्शन शशि थरूर। शशि थरूर के द्वारा एक बुक लिखी गई थी जिसके लिए इनको एक अवार्ड दिया गया था जिसका नाम था साहित्य अकेडमी अवार्ड 2019। ये बुक थी An Era of Darkness the British Empire of India. इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का third option Shashi Tharoor. Next question देखिए, fifth number question, name the physician who is credited with the discovery of neutron. This 1932 discovery lead to his winning the Nobel Prize. यानी किस फिजिस्ट के द्वारा एक डिस्कवर किया गया था न्यूट्रॉन, इसके लिए इनको 1932 में इनको नोबेल प्राइज दिया गया था इस डिस्कवरी के लिए। ये किसे मिला था? दिए गए चार ऑप्शन में से आपके ऑप्शन है Enrico Fermi, J S Fleming, James Chadwick या फिर मैक्स प्लैंक। दिए गए चार ऑप्शन में से जो न्यूट्रॉन है इसको डिस्कवर किया था जेम्स चैडविक ने।
राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन जेम्स चैडविक जो है इनके द्वारा डिस्कवर किया गया था न्यूट्रॉन। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए जो प्रोटॉन है इसको डिस्कवर किसने किया था, जो प्रोटॉन है इसको डिस्कवर किया था एर्नेस्ट रदरफोर्ड ने। एर्नेस्ट रदरफोर्ड इनके द्वारा डिस्कवर किया गया था प्रोटॉन को। अगर बात करें हम इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया था जे जे थॉम्सन ने। जे जे थॉम्सन, ये भी काफ़ी पूछते हैं एग्जाम में, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए six number question, as on January 2020 Shri Bhupesh Baghel is the CM of which state. यानी जनवरी 2020 में किसे अपॉइंट किया, श्री भूपेश बघेल जो हैं ये किस राज्य के लिए सीएम अपॉइंट हुए थे, इलेक्ट हुए थे? आपके ऑप्शन है झारखंड, हरियाणा, छत्तीसगढ़ या फिर उड़ीसा। ये बने थे छत्तीसगढ़ के सीएम। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन, छत्तीसगढ़ के सीएम बने थे भूपेश बघेल। अगर आपसे पूछा जाए जो गवर्नर है छत्तीसगढ़ के उनका नाम क्या है, इनका नाम है अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके और कैपिटल है Raipur. Raipur is the capital of Chhattisgarh. The Araku Valley tourist resort is located near which of the following cities of South India. यानी एक टूरिस्ट रिजॉर्ट है जिसका नाम है अराकू वैली, ये किस सिटी के नज़दीक लोकेटेड है साउथ इंडिया के? आपके ऑप्शन है कोची, मदुरई, मैंगलोर या फिर विशाखापट्टनम। ये लोकेटेड है नज़दीक विशाखापट्टनम के। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन विशाखापट्टनम, आंध्र प्रदेश। ये भी आप याद रखें, काफ़ी बार ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, अराकू वैली जो है ये भारत के कौन से राज्य में लोकेटेड है? उसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के नज़दीक। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो आंध्र प्रदेश जो है इसकी जो कैपिटल है वो है अमरावती, अमरावती। और जो सीएम है वो है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी। और जो गवर्नर है वो है विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए eighth number question, Sir Thomas Roe came as an official ambassador from King James one of England to which Mughal emperor's court. यानी किस मुगल एम्परर के दरबार में आए थे, कोर्ट में आए थे किंग्स जेम्स वन के एक एम्बेसडर जिनका नाम था सर थॉमस रो। ये आए थे किसके एम्पायर में? आपके ऑप्शन शाहजहां, अकबर, औरंगजेब या फिर जहांगीर। ये आए थे कोर्ट में जहांगीर के। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन जहांगीर। जहांगीर जो है ये हैं बेटे अकबर के, अकबर का बेटा है जहांगीर, इसको सलीम भी बुलाया जाता है। जो जहांगीर है इसको सलीम भी बुलाया जाता है, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ninth number question, which of these words refers to the scientific study of domestic dogs. यानी कौन सा वर्ड हम यूज करेंगे जो रेफर करता हो scientific study of domestic dogs के लिए? आपके ये चार ऑप्शन है कैरपोलॉजी, साइनोलॉजी या फिर क्रीमेटिस्टिक्स या फिर कार्नियोलॉजी। दिए गए चार ऑप्शन में से डोमेस्टिक डॉग्स की साइंटिफिक स्टडी के लिए हम जो वर्ड यूज़ करते हैं वो करते हैं साइनोलॉजी। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन साइनोलॉजी जो है ये है scientific study of domestic dogs. Right answer इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन।
Sinology. Very important question, ये काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है SSC CGL और CHSL एग्जाम में और CPO एग्जाम में, ये भी आप याद रखें। टेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, the ruins of the ancient city of Hampi capital of Vijayanagar is located in which present day of Indian state. यानी जो एंशिएंट सिटी थी हम्पी, ये कैपिटल थी विजयनगर एम्पायर की, ये भारत के कौन से राज्य में लोकेटेड है, जो प्रेजेंट टाइम में राज्य में है, ये कौन से स्टेट में लोकेटेड है भारत के? आपके ऑप्शन है बिहार, हरियाणा, तेलंगाना या फिर कर्नाटक। ये लोकेटेड है कर्नाटका स्टेट में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन कर्नाटका। कर्नाटका की जो कैपिटल है वो है बेंगलोर, ये आप याद रखें। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए जो कर्नाटका के जो सीएम है वो कौन है, ये हैं V S Yediyurappa, V S Yediyurappa. और जो गवर्नर हैं वो हैं वाजूभाई वाला, वाजूभाई वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ग्यारह number question, the World Food Programme is the food assistance branch of the United Nations, where is it headquarter. यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है ये एक ब्रांच है यूनाइटेड नेशंस की, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है? आपके ऑप्शन रोम, पेरिस, न्यूयॉर्क या फिर ब्रुसेल्स। दिए गए चार ऑप्शन में से जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो लोकेटेड है रोम में, इटली की कैपिटल में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन रोम, ये आप याद रखें, ये लोकेटेड है इटली में। काफ़ी बार कंट्री पूछ ली जाती है, ये भी आप याद रखें, कंट्री में लोकेटेड है इटली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बारह number question, what is the more common name for solid carbon dioxide. यानी जो सॉलिड होती है कार्बन डाइऑक्साइड, इसके लिए जो कॉमन नेम यूज़ किया जाता है वो क्या यूज़ किया जाता है? आपके ऑप्शन है potash, dry ice, quick silver या फिर एप्सम। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है हमारा वो है ड्राई आइस। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन ड्राई आइस जो है ये कॉमन नेम यूज़ किया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड के सॉलिड फॉर्म के लिए। राइट आंसर इस क्वेश्चन का second option dry ice, very very important question. Next question देखिए thirteen number question, Sultan Qaboos bin Said of dash the Arab world's longest serving ruler and with a reputation for quiet diplomacy passed away recently in 2020। यानी किस देश के सुल्तान थे जिनका नाम था सुल्तान कैबूस बिन सायद, इनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली। ये अरब कंट्री के एक लीडर थे, इनके द्वारा लॉन्गेस्ट सर्व किया गया था और रेपुटेशन के लिए इनको जाना जाता था इन पर्सन्स को जिनका नाम है कैबूस बिन सायद। ये किस कंट्री के सुल्तान थे? आपके ऑप्शन है ओमान, अबू धाबी, दुबई या फिर कुवैत। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है हमारा वो है ओमान। ओमान के सुल्तान थे कैबूस बिन साइद, ये थे वर्ल्ड के लॉन्गेस्ट सर्विंग रूलर। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन ओमान। ओमान की जो कैपिटल है वो है मस्कट, मस्कट।
फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, in which year Sanchi was discovered after being abandoned for nearly 600 years, यानी 600 साल के बाद छोड़ने के बाद जो सांची है ये बाद में कवर डिस्कवर की गई थी। आपके ऑप्शन है 1814, 1816, 1818 या फिर 1820। जो सांची है ये डिस्कवर की गई थी 1818 में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन 1818 में डिस्कवर किया गया था सांची को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन, ये आप याद रखिए, ये भी काफ़ी एग्जाम में आता है, सो आप याद रखिए बिल्कुल आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पंद्रह number question, veteran freedom fighter, social reformer and feminist Savitribai Phule hailed from which of the following states of India, यानी सावित्रीबाई फुले जो हैं ये भारत के कौन से राज्य से बिलोंग करती थी? ये फ्रीडम फाइटर थी इंडिया की और सोशल रिफॉर्मर थी। ये कौन से राज्य में से लोकेटेड है, यानी किस राज्य से बिलोंग करती थी सावित्रीबाई सावित्रीबाई फुले? इनकी एक यूनिवर्सिटी भी बनी है महाराष्ट्र में सावित्रीबाई फुले के नाम पे, यानी सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी जो है ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में, ये भी आप याद रखें। तो ये कहाँ से हुई? ये हुई महाराष्ट्र से। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन महाराष्ट्र से बिलोंग करती हैं सावित्रीबाई फुले। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन महाराष्ट्र। इसके अलावा आप ये भी याद रखें महाराष्ट्र की जो कैपिटल है वो है मुंबई और जो सीएम है वो है उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे और जो गवर्नर है वो है भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सोलह number question, prolific Indian painter Maqbool Fida Husain predominantly used which of the uh, which of these animals to depict a lively and free spirit in his painting. एक इंडियन पेंटर थे जिनका नाम था मकबूल फिदा हुसैन, इनके द्वारा यूज़ किया जाता था अपनी पेंटिंग्स के लिए। ये किस जानवर को यूज़ करते थे अपनी पेंटिंग्स के लिए? आपके ऑप्शन एलिफेंट्स, काउज, हॉर्सेस या फिर टाइगर्स। ये यूज़ करते थे हॉर्सेस को, घोड़े को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन हॉर्सेस को यूज़ किया जाता था। एक इंडिया का पेंटर थे जिनका नाम था मकबूल फिदा हुसैन, इनके द्वारा यूज़ किया जाता था हॉर्सेस को, घोड़ों को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का third option horses, very very important question, ये भी काफ़ी एग्जाम में आ चुका है, सो याद रखें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्रह number question, from India who inaugurated the Kartarpur corridor and flagged off the first set of pilgrims to the final resting place of Sikhism founder Guru Nanak Dev ji. Guru Nanak Dev ji के द्वारा फाउंड किया गया था एक प्लेस करतारपुर कॉरिडोर, इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है, फ्लैग ऑफ किया गया है। ये किस लीडर के द्वारा किया गया है? आपके ऑप्शन है मनमोहन सिंह, नरेंद्र मोदी, रामनाथ कोविंद या फिर कैप्टन अमरिंदर सिंह। ये इनॉग्रेट किया गया है रिसेंटली भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है इस करतारपुर कॉरिडोर को। ये सिख रिलीजन का एक काफ़ी फेमस पिलग्रिमेज स्थान है जिसका नाम है करतारपुर कॉरिडोर। कॉरिडोर ये पाकिस्तान के साथ जुड़ेगा इंडिया को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का second option Narendra Modi ji.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अठारह number question, name the media company that purchase the legendary studio of twenty first century Fox. यानी कौन सी मीडिया कंपनी है जिसके द्वारा परचेज किया गया है एक लीजेंडरी स्टूडियो जिसका नाम है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फॉक्स, किसके द्वारा परचेज किया गया है? आपके ऑप्शन है वायाकॉम, डिज्नी या फिर सोनी या फिर टाइम वार्नर। ये परचेज किया गया है रिसेंटली डिज्नी के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन, डिज्नी के द्वारा परचेज किया गया है रिसेंटली एक स्टूडियो जिसका नाम है twenty first century Fox. Right answer इस क्वेश्चन का second option Disney. Very very important question, ये SSC CGL में आया था ये क्वेश्चन, 2020 में जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था ये क्वेश्चन, याद रखें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उन्नीस number question, for which of the following sports was Dronavalli Harika conferred with the prestigious Padma Shri award. यानी पद्मश्री अवार्ड दिया गया था किस स्पोर्ट के लिए दिया गया था? ये दिया गया था द्रोणावल्ली हरिका को, किस स्पोर्ट्स के लिए दिया गया था? आपके ऑप्शन है क्रिकेट, आर्चरी, चेस या फिर बैडमिंटन। ये दिया गया था चेस के लिए। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन, चेस के प्लेयर हैं जिनका नाम है द्रोणावल्ली हरिका, इनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया था रिसेंटली। राइट आंसर इस क्वेश्चन का third option chess. Next question देखिए twentieth number question, which of these bones is not a part of the human ear. यानी ह्यूमन का जो एयर ईयर होता है इसकी कौन सी जो बोन है दिए गए चार ऑप्शन में से जो बिलोंग नहीं करती है ह्यूमन ईयर से। आपके ऑप्शन है इंकस, फीमर, मैलियस या फिर स्टेप्स। दिए गए चार ऑप्शन में से जो बेस्ट ऑप्शन है हमारा वो है फीमर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन, जो फीमर है ये ह्यूमन ईयर से बिलोंग नहीं करती है, यही इन्होंने पूछा है कौन सी जो बोन है जो बिलोंग नहीं करती है ह्यूमन ईयर से। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन फीमर। इसके अलावा आप ये भी याद रखें जो फीमर है ये एक थाई बोन है, थाई बोन है यानी जो ह्यूमन का जो पट होता है, पट जो होता है उसमें लोकेटेड होती है ये फीमर हड्डी बोन, ये आप याद रखें। इसके अलावा आप ये भी याद रखें, आपसे पूछा जाता है इंसान में यानी ह्यूमन बींग्स में जो लार्जेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट जो बोन होती है वो कौन सी होती है, उसका आंसर होगा फीमर। ये भी आप याद रखें। अगर पूछा जाए सबसे जो छोटी हड्डी होती है उसका नाम क्या है, उसका नाम है स्टेप्स, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इक्कीस number question, who among the following played the leading lady in the film Mission Mangal that tells the dramatic true story of the women behind India's first mission mission to Mars. यानी इंडिया का जो पहला मिशन होगा मार्स के लिए, इसके लिए एक फिल्म बनी है जिसका नाम है मिशन मंगल। इसमें जो लीडिंग लेडी का जो रोल निभाया है वो किसके द्वारा निभाया गया है? आपके ऑप्शन है विद्या बालन, करीना कपूर खान, दीपिका पादुकोण या फिर काजोल। ये जो रोल है वो निभाया गया है विद्या बालन के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन विद्या बालन के द्वारा लीडिंग रोल जो है लेडी का वो निभाया गया है मिशन मंगल के लिए, जो इंडिया का पहला मिशन होगा मार्स पर। ये है true story of womens. Right answer इस क्वेश्चन का first option Vidya Balan.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बाईस number question, what is the uniform GST rate that has been fixed up for lottery prizes by the GST council. यानी गुड्स एंड सर्विस काउंसिल की एक मीटिंग हुई थी जिसमें इनके द्वारा डिसाइड किया गया है लॉटरी प्राइस पर कितने परसेंट जीएसटी लगेगा। ये जीएसटी की काउंसिल में रिसेंटली डिसाइड किया गया है। आपके ऑप्शन है अठारह परसेंट, बत्तीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट या फिर दस परसेंट। ये डिसाइड किया गया है अट्ठाईस परसेंट, अट्ठाईस प्रतिशत। राइट आंसर इस क्वेश्चन का थर्ड ऑप्शन अट्ठाईस प्रतिशत। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो जीएसटी है ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है। आपसे पूछा जाएगा जो जीएसटी है ये किस प्रकार का टैक्स है, उसका आंसर होगा ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है। एक होता है डायरेक्ट टैक्स, जो डायरेक्ट टैक्स होता है जिसमें इंक्लूड होता है इनकम टैक्स, प्रोग्रेसिव टैक्स और गिफ्ट टैक्स। इस तरह में जो इस तरह के जो टैक्सेस होते हैं ये आते हैं सभी डायरेक्ट टैक्सेस में। जो डायरेक्ट टैक्सेस होता है इसको जो बॉडी रेगुलेट करती है वो होती है CBDT, central board of direct taxes. इसके जो चेयरमैन है उनका नाम पूछा जाता है एग्जाम में, ये हैं पीसी मोदी। पीसी मोदी ये हैं as the chairman of CBDT, central board of direct taxes. इसके अलावा जो इनडायरेक्ट टैक्सेस होता है जैसे for example GST, excise duty, customs duty, ये सभी आते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंडर। इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए जो बॉडी है हमारी ऑफिशियल बॉडी वो होती है CBIC, central board of indirect taxes and customs. इसके जो चेयरमैन है वो है एम अजीत कुमार, एम अजीत कुमार, ये भी आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तेईस number question, who is the first and currently the only batsman to score double hundreds in four consecutive test series. यानी कौन से इंडिया के प्लेयर हैं, बैट्समैन हैं जिनके द्वारा फर्स्ट और करंटली बने हैं बैट्समैन जिनके द्वारा स्कोर किए गए हैं डबल हंड्रेड्स। ये फोर कंसेक्यूटिव टेस्ट सीरीज हुआ था उसमें इनके द्वारा टू हंड्रेड्स लगातार लगाए गए हैं, कंटिन्यूस लगाए गए हैं। ये किस प्लेयर के द्वारा लगाए गए हैं? आपके ऑप्शन है Brian Lara, A B de Villiers, Rohit Sharma या फिर विराट कोहली। ये है विराट कोहली। राइट आंसर इस क्वेश्चन का first fourth option Virat Kohli. Next question देखिए चौबीस number question, in January 2020 home minister Amit Shah released a book Karm Yoddha Granth. This book is based on the life of dash. यानी जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी पूछते हैं एग्जाम में, ये है गांधीनगर से। गांधीनगर लोकेटेड है गुजरात में। गुजरात के जो सीएम है वो हैं विजय रूपानी। विजय रूपानी जो अमित शाह है हमारे, इनके द्वारा एक बुक पब्लिश की गई है, रिलीज की गई है कर्म योद्धा ग्रंथ। ये जो कर्म योद्धा ग्रंथ है ये किस फेमस पॉलिटिशियन के नाम पर, यानी किस फेमस पॉलिटिशियन की लाइफ पर, जीवन पर बेस्ड है ये बुक कर्म योद्धा ग्रंथ। आपके ऑप्शन है महात्मा गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल या फिर नरेंद्र मोदी जी। ये जो बुक बेस्ड है वो है नरेंद्र मोदी जी की लाइफ पे बेस्ड। राइट आंसर इस क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन नरेंद्र मोदी जी की लाइफ पर बेस्ड है ये बुक जिसका नाम है कर्म योद्धा ग्रंथ। इस बुक को रिलीज किया है रिसेंटली अमित शाह ने, जो हमारे गृह मंत्री हैं, होम मिनिस्टर हैं। राइट आंसर इस क्वेश्चन का fourth option Narendra Modi ji.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 25 number question, Ajatashatru is a ruler of Haryanka dynasty was the son of dash. यानी अजात शत्रु जो है ये एक रूलर था, शासक था हर्यंका डायनेस्टी का, ये पुत्र है, किसका पुत्र है? आपके ऑप्शन है अनुरुद्धा, बिंबिसारा, नागादस्क या फिर उदयन। दिए गए चार ऑप्शन में से जो अजात शत्रु है ये पुत्र है बिंबिसारा का। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन बिंबिसारा। जो बिंबिसारा है ये हर्यंका डायनेस्टी जो है इसके फाउंडर पूछा जाता है, ये है बिंबिसारा, ये भी आप याद रखिए। अजात शत्रु जो है ये है पुत्र बिंबिसारा का। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन बिंबिसारा। यो ये थे 25 क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन है आप सभी के लिए जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Question for all of you. Question है आपका, which law of physics states that the force between the two electric charges reduces to a quarter for its former value when the distance between them is doubled. यानी कौन सा फिजिक्स का लॉ है जो बताता है जो force between the two electric charges reduces, यानी जो फोर्स होती है ये दो आर्टिकल्स के बीच, दो इलेक्ट्रिक चार्जेस के बीच रिड्यूस हो जाती है to a quarter of its former value, जितनी फॉर्मर वैल्यू होती है उससे ये रिड्यूस हो जाती है। ये जो डिस्टेंस होता है बिटवीन, जो डिस्टेंस होता है ये डबल हो जाता है और जो फोर्स होती है ये रिड्यूस हो जाती है। ये कौन सा जो लॉ है हमारा वो बताता है फिजिक्स का। आपके ऑप्शन है Hooke's law, Pascal's law, Stefan's law या फिर कॉलम्स लॉ। आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। सो ये था MOCK TEST 1। ये MOCK TEST आपको कैसा लगा आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। इसके साथ साथ आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी लिख के बताइए कि आपने 25 क्वेश्चंस में से कितने मार्क्स जो हैं वो अटैम्प्ट सही किए थे और कितने क्वेश्चंस आपने सही अटैम्प्ट किए हैं इस MOCK TEST फर्स्ट में। इसके बाद सेट आएगा सेकंड टू, यानी MOCK TEST सेट सेकंड आएगा जिसमें हम अगेन 25 क्वेश्चंस को कवर करेंगे। ये जो MOCK TEST सीरीज़ है आपका, जब तक आपका एग्जाम नहीं होता, SSC CPO का, दिल्ली पुलिस का, कांस्टेबल का, RRB NTPC का, Group D, DRDO MTS, CHSL और CGL का, उन एग्जाम तक ये जो सीरीज़ है आपके लिए कंटिन्यूस रहेगी। डेली आपको एक MOCK TEST बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाएगा विद डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। आप सभी कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आपको इस वीडियो को, इस वीडियो की जो पीडीएफ है अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्ट आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो, सभी पीडीएफ्स एक साथ मिल जाएंगी। ये जो MOCK TEST है स्पेशली आपके एग्जाम ओरिएंटेड है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस सीरीज़ को शेयर करें।
आप इनमें से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, अदरवाइज़ आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें भी जीके वगैरह आती है, उन सभी एग्ज़ाम के लिए ये जो सीरीज़ है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आप इस सीरीज़ से आप डायरेक्ट देखोगे, क्योंकि इसमें सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड इंक्लूड किए जाते हैं, स्पेशली आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस होते हैं इस सीरीज़ में। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस सीरीज़ को शेयर जरूर करना है। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की जो डिटेल में वीडियोज़ होती हैं वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप इन 25 क्वेश्चंस में से आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, आपका 100% रिप्लाई किया जाएगा। आपका जो कमेंट होगा, आपका डाउट 100% क्लियर किया जाएगा, ताकि आपका कोई भी इस सीरीज़ से जो क्वेश्चंस होगा वो रह ना जाए, क्योंकि सारे सारे जो क्वेश्चंस होंगे इसमें एग्जाम ओरिएंटेड होंगे। आप इस सीरीज़ को अगर आप पेड सीरीज़ से भी कंपेयर करते हो उससे भी आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा इस MOCK TEST सीरीज़ में। बस आपका एक ही काम है, आपको इस सीरीज़ को अपने फ्रेंड के साथ इतना ज़्यादा शेयर करना है ताकि जो भी स्टूडेंट्स किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें भी जीके का पोर्शन आता है उनके पास ये वीडियो सीरीज़ पहुंच सके। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education.